हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Phosphorus cycle क्या होता है, जिसे हिंदी में फास्फोरस चक्र भी कहते हैं, उसे एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले फास्फोरस के बारे में हम कुछ बेसिक बातें जानते हैं। जो फास्फोरस है वो phosphorus is a chemical element, ये एक केमिकल एलिमेंट है। इसकी खोज सोलह सौ उनहत्तर में हेनिंग ब्रांड ने की थी और ये जो एक एलिमेंट है ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है। It is very reactive element which catches fire when exposed to air, यानी कि अगर इसे एयर में हम रखें तो यह आग भी पकड़ लेता है। इसलिए फास्फोरस को हम पानी में स्टोर करके रखा जाता है। Phosphorus is store in water. अगर हम अपनी ह्यूमन बॉडी की बात करें तो उसमें जो हमारी बोन्स होती हैं उनके निर्माण में फास्फोरस का यूज़ होता है। ये कैल्शियम के साथ वर्क कर कर हमारी बोन्स हो गए, टीथ्स हो गए, उसका एक कंपोनेंट होता है। इसके अलावा न्यूक्लिक एसिड हो गया, सेल मेम्ब्रेन या फिर मेकिंग ऑफ डीएनए आरएनए में भी फास्फोरस का यूज़ होता है। अब अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें, मीनिंग की Phosphorus cycle की, तो phosphorus cycle is a biogeochemical cycle. ये एक Biogeochemical cycle है that involves the movement of phosphorus through the lithosphere, hydrosphere and biosphere. मतलब ये जो फास्फोरस होता है ये लिथोस्फीयर यानी कि स्थल मंडल, हाइड्रोस्फीयर जल मंडल और बायोस्फीयर जीव मंडल में पाया जाता है। जीव जंतुओं में मतलब ये फास्फोरस पाया जाता है, लेकिन यह हमारे वायुमंडल यानी कि एटमॉस्फेयर में फास्फोरस नहीं मौजूद होता। जैसे हमने कार्बन साइकिल किया था, नाइट्रोजन साइकिल किया था, वो वायुमंडल में थे, लेकिन फास्फोरस क्या होता है, यह रॉक्स में, इसका जो मेन सोर्स है यह रॉक्स में होता है, फॉस्फेट की फॉर्म में। अब इसका साइकिल डिस्कस करते हैं। जैसा कि आपको पता है जो फास्फोरस का मेन सोर्स है चट्टाने यानी कि रॉक्स में होता है, और जब इन पे बारिश होती है तो क्या होता है, यानी कि बारिश होने पर या धूप इसमें पड़ने पर, गर्मी होने पर कुछ टाइम बाद ये धीरे धीरे इनका इरोजन होता है, यानी कि जिसे वेदरिंग बोलते हैं, वेदरिंग फर्स्ट प्रोसेस है, तो ये मिट्टी में मिल जाता है। जब चट्टानें टूटती हैं तो धीरे धीरे इरोजन के बाद ये जो फास्फोरस होता है मिट्टी में आ जाता है फॉस्फेट आयन की फॉर्म में। तो फर्स्ट स्टेप है कि वह मिट्टी में आ गया, उसके बाद मिट्टी में क्या होता है, ये या तो मिट्टी में जाएगा या फिर किस में चला जाएगा, यह पानी में चला जाता है। कुछ बहकर बारिश के साथ पानी में, वाटर बॉडी में जाएगा, कुछ मिट्टी में, और जो मिट्टी में आएगा तो, तो यह जो फॉस्फेट आयन होते हैं वह प्लांट्स में चले जाते हैं, जड़ों के साथ, रूट्स के साथ उनमें पहुंच जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है, इन प्लांट्स को तो ये प्लांट्स में पहुंच गए। उसके बाद जो ये जो प्लांट्स हैं इन्हें क्या होता है, एनिमल्स खाते हैं। और जब ये एनिमल खाते हैं तो वही वो जो फास्फोरस होता है उसका कंपाउंड क्या होता है, एनिमल्स में चला जाता है। फिर एनिमल जब भी मरते हैं तो जो फास्फोरस होता है क्या होता है, उन उनका डीकम्पोजिशन होता है, यानी कि जब मिट्टी में वो मरकर गिरते हैं तो उनका डीकम्पोजिशन बैक्टीरिया द्वारा किया जाता है, जिन्हें डीकम्पोजर कहते हैं। और वो बैक्टीरिया क्या करता है, उससे क्या होता है, डीकम्पोजिशन में वो द्वारा मिट्टी में जो फास्फोरस होता है वो पहुंच जाता है। इसी तरह से जो फास्फोरस पानी में क्या होता है वो उसका भी क्या होता है, वाटर बॉडीज़ में भी फिशेस वगैरह, मछलियाँ वगैरह और जो जीव्स होते हैं वो उनको ग्रहण करते हैं। फिर उन्हीं जो मछली वगैरह जीव को बाद में दूसरे एनिमल्स खाते हैं। तो इस तरह से, और जब एनिमल मरते हैं तो उनका दोबारा से डिकम्पोजिशन होता है और फिर ये दोबारा से मिट्टी में चले जाते हैं। इस तरह ये सर्कल हमारा पूरा हो जाता है। पहले ये हमारा सर्कल कहाँ से हुआ, पहले इरोजन हुआ और उससे क्या हुआ, पत्थर जब टूट कर मिट्टी में मिल गए और जो फॉस्फेट आयन था वो मिट्टी में आ गया और मिट्टी से यह प्लांट ने ग्रहण किया, प्लांट को एनिमल ने खाया। एनिमल जब, जब प्लांट जब भी मरेंगे तो वो उनका डिकम्पोजिशन होकर ये दोबारा मिट्टी में मिल जाते हैं। इसी तरह में जो वाटर बॉडी में क्या था, वाटर बॉडी में भी कुछ एनिमल्स जब खाएंगे और मरने के बाद ये दोबारा उनका डिकम्पोजिशन होगा और दोबारा मिट्टी में मिल जाएंगे और सर्कल कंप्लीट हो जाता है। तो ये था हमारा phosphorus cycle. अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.